Hey guys, Gaurav back with the video and guys Apple का नया इवेंट 2021 का फर्स्ट इवेंट जो है हो चुका है। तो आज आप ये वीडियो देखते रहिए और मैं आपसे सारे प्रोडक्ट्स के बारे में जो है लॉन्च हुए हैं उनके बारे में बात करूंगा और आपको उनकी प्राइसिंग के बारे में भी जो है बताऊंगा। So let's begin.
So guys, सबसे पहले प्रोडक्ट जो है आई मैक, हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको जो है नए कलर्स जो है देखने के लिए मिल जाएंगे। 24 इंचेस का आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, जिसमें आपको जो बॉर्डर्स मिलने वाले हैं इस बार वो काफ़ी ज़्यादा थिन कर दिया है एप्पल ने। तो ये एक अच्छी चीज़ है जो एप्पल ने इनिशिएटिव लिया बॉर्डर्स को थिन करने का। जैसे कि हम जानते हैं कि आई मैक के बॉर्डर्स जो होते हैं और जो बेजल्स होते हैं वो काफ़ी थिक होते हैं, तो एप्पल ने जो है इनको रिड्यूस कर दिया है। 4.5K का जो है आपको रेटिना डिस्प्ले जो है देखने के लिए मिलने वाला है। तो डिस्प्ले के मामले में जो है इसको काफ़ी ज़्यादा एक जो है इम्प्रूव किया गया है। अभी तक जो आई मैक आता था 21 इंचेस का वाला, उससे जो है आपको साइज़ भी बढ़ा दिया गया है डिस्प्ले का, और इसका जो डेंसिटी है वो भी जो है बढ़ा दी गई है। एम वन प्रोसेसर जो है, एम वन चिप जो है आपको देखने के लिए मिलने वाली है। मैक ओ एस बिग सर का जो आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको जो एप्पल ने क्लेम किया है C P U performance, G P U performance वो काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल कर दिए हैं, क्योंकि इसमें जो है एप्पल ने क्लेम किया है वो है 85% फास्टेस्ट सी पी यू परफॉर्मेंस और 2 टाइम्स फास्टेस्ट जी पी यू परफॉर्मेंस। तो ये काफ़ी बड़े जो है क्लेम्स एप्पल ने करे हैं। 85% सी पी यू परफॉर्मेंस मतलब बहुत ज़्यादा गाइस, बहुत ज़्यादा जो है परफॉर्मेंस को जो है बढ़ा दिया गया है एप्पल की तरफ से। ये सारे क्लेम्स हैं, जब प्रोडक्ट फाइनली मार्केट में आएगा तभी जो है टेस्टिंग के बाद पता चलता है कि कितना ज़्यादा जो है इम्प्रूवमेंट किया गया है। बट एप्पल के प्रोडक्ट्स में जनरली काफ़ी ज़्यादा जो अच्छा इम्प्रूवमेंट होता है। तो I hope कि इसमें भी जो है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रोसेसर पावर देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ आपको इस आई मैक के अंदर आपको 4 यू एस बी सी वाले पोर्ट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि यू एस बी सी पोर्ट्स को जो है ज़्यादा ऐड कर दिया गया है, क्योंकि जो अगर आप देखेंगे तो मैक बुक जो आती है उसके अंदर जो है सिर्फ आपको 2 ही पोर्ट देखने के लिए मिलते हैं, बट इसके अंदर आपको 4 पोर्ट्स का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिलने वाला है। और साथ ही साथ आपको 2 थंडरबोल्ट पोर्ट का भी जो है सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। चार्जिंग की अगर मैं बात करूं तो नया चार्जर को भी जो है एक लॉन्च करा गया है और इसकी जो केबल है उसको मैग्नेटिक बना दिया गया है। तो बेसिकली डिस्प्ले के साथ जो है वो मैग्नेटिकली कनेक्ट हो जाएगी। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ लगती है कि एप्पल जो है मैग्नेटिक तरफ जो है जा रहा है। तो ये एक अच्छा कनेक्शन सिस्टम बन सकता है इन फ्यूचर। साथ ही साथ आपको जो है 3 नए कीबोर्ड्स का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिलने वाला है। एक तो आपको बेसिक आता है मैजिक कीबोर्ड जो आता है वो मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको जो है मैजिक कीबोर्ड विद टच आईडी देखने के लिए मिलने वाला है। तो जी हाँ, जो टच आईडी है उसको भी जो है आई मैक के साथ अब सपोर्ट में डाल दिया गया है। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ निकल कर आती है। और साथ ही साथ जो तीसरा मैजिक कीबोर्ड मिलने वाला है आपको वो आता है टच आईडी और नंबर पैड के साथ। तो आपको कीबोर्ड के अंदर ही जो है नंबर पैड देखने के लिए मिल जाएगा। अभी तक जैसे कि हम जानते हैं जो एप्पल के कीबोर्ड्स आते हैं, चाहे वो मैकबुक में आते हों या फिर वो जो आई मैक में आते हों, उसमें आपको जो है नंबर पैड नहीं देखने के लिए मिलता था। तो इसमें जो है अब आपको नंबर पैड भी जो है अलग से देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ मैजिक माउस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें भी जो आपको कलर्स देखने के लिए मिलने वाले हैं जो आपको आई मैक के अंदर देखने के लिए मिलेंगे और साथ ही साथ आपको मैजिक ट्रैक पैड में भी वो सारे कलर्स देखने के लिए मिलने वाले हैं। बट इसमें भी थोड़ा सा कैच है, वो क्या है, वो ये है कि जो 1299 से जो शुरू होता है आई मैक उसमें आपको सिर्फ चार कलर ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं और जो फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर से जो शुरू होता है उसमें आपको सेवन कलर्स का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिलने वाला है। तो गाइस अब हम बात करने वाले हैं ipad pro के बारे में। तो एप्पल ने जो है ipad pro को भी लॉन्च कर दिया है। तो बेसिकली आपको जो स्क्रीन साइज़ मिलता है वो तो आपको सेम ही मिलेगा, बट इसके अंदर जो इंटीरियर है वो उसको जो है चेंज कर दिया गया है, ग्राफिक परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर दिया गया है। तो अगर हम सबसे पहले बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसके अंदर आपको जो है एप्पल का एम वन चिप मिलती है। जी हाँ, आपको ipad pro के अंदर एम वन चिप जो है देखने के लिए मिलने वाली है। जो चिप आपको अभी तक आई मैक और मैक बुक में मिलती थी, अब वही चिप आपको जो है एप्पल की प्रो के अंदर जो है देखने के लिए मिल जाएगी। सीपीयू की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको एट कोर सीपीयू देखने के लिए मिलता है, जो एप्पल ने क्लेम किया है फिफ्टी परसेंट फास्टर सीपीयू है एज़ कंपेयर टू प्रीवियस वाले जितने आईपैड्स थे उससे। और साथ ही साथ आपको जो है एट कोर का जीपीयू भी देखने के लिए मिलता है, जो फोर्टी परसेंट फास्टर है ग्राफिक परफॉर्मेंस में एज़ कंपेयर टू प्रीवियस वाले आईपैड्स। साथ ही साथ आपको इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का प्रो मोशन डिस्प्ले जो है देखने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि ये ipad pro है तो आप ipad pro में जो है आपको प्रो मोशन डिस्प्ले जो है देखने के लिए मिलता ही है, तो वो आपको जो है इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर इसमें आपको मैं आगे बताऊँ तो अब गेमिंग परफॉर्मेंस को भी जो इम्प्रूव कर दिया गया है, वो किस तरह से किया गया है, वो इस तरह से किया गया है क्योंकि अब जो ये आईपैड्स हैं ये पी एस फाइव और एक्सबॉक्स के कंट्रोलर को जो है सपोर्ट करते हैं। जो नया वाला पी एस फाइव है और जो नया वाला एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स है उसके जो कंट्रोलर्स आते हैं उसका भी जो है सपोर्ट डाल दिया गया है। और साथ ही साथ जो है इसमें हैप्टिक्स का भी जो है सपोर्ट डाल दिया गया है। तो अगर आपको पता हो कि जो पी एस फाइव है उसके हैप्टिक्स काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, तो वो सारे हैप्टिक्स जो है आपको फील अब ipad pro के अंदर गेमिंग करते हुए भी जो है देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर अब मैं स्टोरेज की बात करूं तो इसके अंदर आपको जो स्टोरेज मिलती है उसको भी जो है बढ़ा दिया गया है। अभी तक आपको ipad pro के अंदर मैक्सिमम स्टोरेज वन टी बी तक की मिलती थी, बट अब इसको जो है बढ़ा के टू टी बी तक कर दिया गया है। कनेक्टिविटी की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको थंडरबोल्ट पोर्ट जो है देखने के लिए मिलने वाला है और इसमें आपको जो है थंडरबोल्ट पोर्ट में आपको यू एस बी फोर का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये पहला आईपैड है जिसके अंदर आपको यू एस बी फोर का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ अगर आपके पास प्रो डिस्प्ले एक्स डी आर है तो आप जो है उसको भी कनेक्ट कर सकते हैं और आप जो है अपने ipad pro के डिस्प्ले को एक सिक्स के रेजोल्यूशन में भी जो है लेके जा सकते हैं। तो आपको जो डिस्प्ले क्वालिटी मिलेगी, वेदर आप एडिटिंग कर रहे हो वीडियो की या फ़ोटो की या फिर आप कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं कि यार आप सेलुलर वर्जन लेते हैं आईपैड का, तो इसमें आपको जो है फाइव जी का भी सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये जो आईपैड लॉन्च किए गए हैं, अब इसकी जो प्राइस रखी गई है वो रखी गई है। जो हाईएस्ट एंड वेरिएंट है, जो बड़े वाला वेरिएंट है, उसकी जो प्राइस रखी गई है वो है टेन नाइन्टी नाइन डॉलर्स और जो इलेवन इंचज़ वाला आईपैड है उसकी जो प्राइस रखी गई है वो है एट हंड्रेड डॉलर्स। तो गाइस अब हम बात करने वाले हैं बिल्कुल एक नए प्रोडक्ट के बारे में जो एप्पल ने लॉन्च किया है, उसको नाम दिया है Airtags. तो बेसिकली ये एक टैग है जिसको आप अपने प्रोडक्ट्स पे जो है लगा सकते हैं, जैसे बैक पैक्स पे लगा सकते हैं, लगेज बैग पे लगा सकते हैं, अपने वॉलेट पर्सेस वगैरह पे जो है लगा सकते हैं। और आपके जो आईफोन के अंदर और आपके जो मैक के अंदर आपके आईपैड के अंदर फाइंड my device वाला एक ऐप होता है, उसके थ्रू जो है आप इनको लोकेट कर सकते हैं। सो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, अगर आप कुछ सामान अपना रख के भूल जाते हो और आप उसको लोकेट करना चाहते हैं तो ये आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा एक हेल्पफुल डिवाइस जो है हो सकता है। इसके साथ आपको जो है कुछ एसेसरीज़ देखने का सपोर्ट मिलता है जिसमें आप अपने Airtags को रख सकते हैं। तो बेसिकली आपको जो है एक कवर वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा, जो कीरिंग के लिए कवर है या की चेन के लिए जो कवर है, या आप अपने लगेज पे लगाना चाहें तो उसके लिए भी आपको अलग से एक कवर देखने के लिए मिल जाएगा। और इसकी जो प्राइस रखी गई है वो रखी गई है, अगर आप सिंगल AirTag लेते हैं तो ये आपको अराउंड थर्टी डॉलर्स का पड़ेगा और अगर आप चार का सेट लेते हैं तो ये आपको जो है हंड्रेड डॉलर्स का पड़ेगा। इन माय ओपिनियन मैं इस प्रोडक्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है एक्साइटेड हूँ। ये काफ़ी ज़्यादा एक कूल कॉन्सेप्ट है कि आप किसी एक चीज़ पर टैग लगा लीजिए और उसको जो है आप फिर इजीली लोकेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी जो है एक अच्छा प्रोडक्ट जो है एप्पल ने लॉन्च किया है in my opinion. So guys अब हम बात करने वाले हैं एप्पल टीवी 4K के बारे में। तो इसमें आपको जो है ए ट्वेल्व बायोनिक चिप देखने के लिए मिलती है और अगर आप एच ई आर कॉन्टेंट देख रहे होंगे तो आपको हाई फ्रेम रेट में आपको एच डी आर कॉन्टेंट का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। तो हाई फ्रेम रेट की वजह से होगा क्या कि जो आप कोई भी कंटेंट देख रहे होंगे तो उसमें आपको जो है स्मूथ वीडियो प्लेबैक का जो है सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ इसमें आपको नया फीचर देखने के लिए मिलता है जिसको नाम दिया है कलर बैलेंस का। तो बेसिकली ये नया फीचर इसलिए है क्योंकि इसमें जो अगर अपना आईफोन जो है उसको टीवी के सामने लेके जाएंगे तो आईफोन अपना कैमरा और प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स को यूज़ करेगा और आपको जो है एक ऑन स्क्रीन कोड जनरेट करके दे देगा। तो जिसके थ्रू क्या आप क्या कर पाएंगे कि आपका जो टीवी है और जो आपका फ़ोन है वो कनेक्ट हो जाएंगे और एक आपको अच्छा कलर रिप्रोडक्शन जो है प्रोवाइड कर देंगे आपकी टीवी स्क्रीन के ऊपर। तो ये एक काफ़ी ज़्यादा जो है एप्पल ने इस पर एम्फसाइज़ किया है इस कलर बैलेंस वाले नए फीचर के ऊपर। सो ये तो हमें तभी पता चलेगा जब हम एप्पल टीवी को जो है यूज़ करेंगे इस फीचर के साथ में। साथ ही साथ जो है रिमोट पे भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो रिमोट में आपको जो सीरी का बटन मिलता है अब वो आपको जो है राइट साइड की तरफ जो है उसको स्विच कर दिया गया है। सो प्लेसमेंट जो है चेंज कर दी गई है सीरी बटन की। साथ ही साथ इसमें आपको जो क्लिक पैड मिलता है नेविगेशन का उसको भी जो है टच एनेबल्ड बना दिया गया है। और जो नया फीचर एक और ऐड किया गया है, तो अगर आप आप टीवी का अपना मेन रिमोट जो है रिप्लेस करना चाहते हैं तो आप वो भी जो है अपने एप्पल टीवी रिमोट के साथ जो है रिप्लेस कर सकते हैं। तो बेसिकली आप अपने एप्पल टीवी का रिमोट जो है उसको अपने टीवी का मेन रिमोट भी अब आप बना सकते हैं। स्टोरेज कैपेसिटी की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आपको दो स्टोरेज कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। फर्स्ट जो है वो है थर्टी टू जी बी की, जो स्टार्ट होती है वन सेवेंटी नाइन डॉलर से, और जो सिक्सटी फोर जी बी वाली इंटरनल स्टोरेज की ऑप्शन है वो स्टार्ट होती है वन डबल नाइन डॉलर से। और गाइस साथ ही साथ आपको iphone 12 के अंदर भी जो है एक नया कलर जो है देखने के लिए मिलने वाला है, जो है पर्पल कलर। तो अब आपको जो है एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगी iphone 12 में।
सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank You.